Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से आप सभी के बीच हाजिर हूँ, जहाँ पे हम लेने वाले हैं दोस्तों CHILD DEVELOPMENT का पार्ट टू। क्योंकि आप सभी को पता है कि पहले दोस्तों पार्ट वन के अंदर हमने लगभग नब्बे क्वेश्चन दोस्तों कवर कर लिए थे, जो कि आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए दोस्तों एक और पार्ट में लेकर के आया हूँ, जहाँ पर हम सी डी पी के नब्बे क्वेश्चन कवर करेंगे। ऐसी दोस्तों और भी एक दो वीडियो आप सभी को प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, जिससे कि दोस्तों आप नब्बे नब्बे क्वेश्चन करके लगभग आप सभी जो है काफ़ी अच्छे क्वेश्चन के लेवल तक पहुँच जाएंगे। तो ज़्यादा समय ना ख़राब करते दोस्तों हम करते हैं वीडियो को शुरू। तो जितने भी लोग वीडियो को देखें अभी कभी वीडियो को कर दें लाइक एंड शेयर, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका है, उसका आप सभी को बताना राइट आंसर। जब कुछ व्यक्ति आपस में मिलकर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो वे निर्माण करते हैं, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए, राजनीतिक समूह या फिर सामाजिक समूह, व्यापारिक समूह या अपराधी समूह। तो वो निर्माण करते हैं दोस्तों सामाजिक सामाजिक समूह का। तो ऑप्शन नंबर टू आप सभी का हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के विकास में खेलों के विशेष महत्व आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए, सामाजिक, मानसिक, शारीरिक या ये सभी। तो अगर हम बात करें दोस्तों बच्चों के खेल को लेकर, तो जब बच्चा खेलता है तो उसका सामाजिक विकास भी होता है, मानसिक विकास भी होता है और शारीरिक विकास तो सबसे पहले होता है। तो ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का यहाँ पे हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्पीयरमैन ने द्वितीय कारक टू फैक्टर की बात की गई बुद्धि सिद्धांत में यदि जी कारक का स्तर ऊंचा है तो व्यक्ति होगा, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए। तो थर्ड का दोस्तों जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, अधिक बुद्धिमान, इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, निम्न में से कौन सा क्रियात्मक बुद्धि के परीक्षण हेतु उपयोग में लाया जाता है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर दोस्तों इसका जो होगा ऑप्शन नंबर टू आप सभी का यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, को ब्लॉक डिजाइन परीक्षण, ऑप्शन नंबर टू। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। जितने भी लोग दोस्तों वीडियो को देखें शेयर जरूर किया करें, शेयर करने से क्या होता है दोस्तों काफ़ी लोगों को मदद मिल जाती है और आप सभी शेयर तो कर ही सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, गार्डनर ने बहुबुद्धि सिद्धांत में सबसे अंत में जोड़ा गया था, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आप सभी को यहाँ पता होना चाहिए। तो पांचवें का जो तीसरा आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा, अस्थिवादी बुद्धि, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के लिए आवश्यक है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शनों में से इसका जो राइट आंसर होगा घर का स्वच्छ वातावरण, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक बालक में भय प्रेरक जो उसमें वातावरण के संपर्क में आने से विकसित होता है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, तो राइट आंसर होगा दोस्तों अर्जित प्रेरक। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। वे बालक जो रटते हैं उनमें आप सभी को बताना है, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, उनमें मौलिक चिंतन की शक्ति पैदा होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का यहाँ पे हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, कक्षा कक्ष में एक शिक्षक क्रम संख्या बोलकर बालक की उपस्थिति लेता है, इस विषय में आपकी क्या राय है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है।
यह तरीका अच्छा नहीं है, इससे शिक्षक के साथ बालक का सीधा संबंध नहीं बन पाता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट। अगला क्वेश्चन है, एक सफल शिक्षक हेतु निम्न में से किसका सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य बनता है? आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा बालक में चिंतन की योग्यता का विकास करना। ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का होगा यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, किसी बालक में उपलब्धि प्रेरणा का मापन करने के लिए उपयुक्त आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों प्रसंगात्मक बोध परीक्षण। ऑप्शन नंबर टू आप सभी का हो जाता है बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कवर करते हैं, निम्न में से क्या स्मृति का तत्व नहीं है? आप सभी से पूछा गया है। तो स्मृति का जो तत्व नहीं है दोस्तों विलोपन होगा। ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का यहाँ पर होगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, सीखने का प्रयत्न एवं त्रुटि सिद्धांत किसके द्वारा विकसित किया गया था? आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड थॉर्नडाइक इसका बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। आपकी कच-, आपकी कक्षा के बालक खेल कूद कर रहे हैं तो आपके उनमें उनके साथ सक्रिय रूप से खेलकूद में भाग लेना चाहिए क्योंकि आप सभी को बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, इससे आपको बालकों के निकट संपर्क में आने का अवसर मिलता है। तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, माध्यमिक कक्षाओं में शिल्प कार्य बालक में किस योग्यता के विकास के लिए आवश्यक है? आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू आप सभी का यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बालकों में समय समय पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन करने का लाभ आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, इसके माध्यम से बालकों के सर्वांगीण विकास किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का हो जाता है बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, निम्न में से कौन सा व्यवहार प्रभावकारी शिक्षण में योगदान नहीं देता है? आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा दोस्तों कक्षा के नियमों व कार्य प्रणाली के सख्ती से पालन करना। ऑप्शन नंबर टू आपका हो जाता है बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, आपकी कक्षा में एक समस्यात्मक बालक है, उसके व्यवहार के उपचार हेतु आप निम्न में से कौन सी विधियों का प्रयोग करेंगे? आपको बताना है। चार विधियां आप सभी को दी गई हैं और इसका जो राइट आंसर होगा विद्यालय उपचार विधि। ऑप्शन नंबर वन आप सभी का यहाँ पे हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, वंचित रूप से पिछड़े बालकों के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन बालक आते हैं? आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो हम बात करें अंध व अपंग बालक, मंद बुद्धि व अगलाने वाले बालक, पूर्ण बधिर या फिर आंशिक बधिर। तो अगर हम बात करें दोस्तों वंचित रूप से पिछड़े बालकों में चारों के चारों आ जाते हैं, सॉरी तीनों के तीनों जो ऑप्शन दिए गए हैं वो बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पे हो जाता है बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, आपकी कक्षा के लिए एक बालक में दृष्टि संबंधी दोष है, साथ ही वह पढ़ने में भी कमजोर है, वह आपसे निवेदन करता है कि उसे श्याम पट्ट पर स्पष्ट रूप से दिख नहीं पाता है, तो आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे आपको बताना है। क्या आप उसे डांट देंगे और साथ में ये कहेंगे कि आपका पढ़ने में मन नहीं लगता है, या फिर उसे चश्मा लगाने की सलाह देंगे, या फिर दोस्तों जो ऑप्शन आप सभी के सामने दिए गए हैं उसमें से कौन सा सही होगा वो आपको यहाँ पता होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो होगा वो इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, आप उसे अपनी इच्छा अनुसार बैठने देंगे।
जिससे वह श्याम पृष्ठ के ऊपर जो भी लिखा हुआ है उसको स्पष्ट रूप से देख सके और उसे नोट कर सके। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधिगम की दृष्टि से प्रेरणा संबंध किस प्रकार की उत्तेजना है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने और इसका जो राइट आंसर होगा आंतरिक, आंतरिक इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से क्या प्रेरणाओं की उत्पत्ति स्वाभाविक कारण है, आप सभी को पूछा गया है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आत्मरक्षा की भावना, बिल्कुल सही है। अचेतन मन, ये भी ठीक होगा। सुख व आनंद प्राप्त करने की भावना, तो दोस्तों तीनों के तीनों ऑप्शन सही है, तो हमारा चौथा ऑप्शन जो है राइट हो जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से कौन विद्यालय एवं महाविद्यालयों को मान्यता प्राप्त करता है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने प्रदान करता है। ट्वेंटी थ्री का दोस्तों पूछा गया आप सभी से राइट आंसर, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है, किसी बालक में जो प्रेरक सामाजिक आदर्श आदर्शों, स्थितियों, संबंधों आदियों के कारण से उत्पन्न होते हैं वे कहलाते हैं, आप सभी को बताना है। तो दोस्तों वो कहलाते हैं अर्जित प्रेरक, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी बालक के विकास में निम्न में से क्या कृत्रिम प्रेरक है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो दोस्तों दंड, पुरस्कार, प्रशंसा, तीनों के तीनों दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर, तो ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का आंख बंद करके लगा दीजिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, पेपर में आंख बंद मत करना। लेकिन अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरणात्मक चक्र का प्रमुख अंग आप सभी से पूछा गया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो दोस्तों हम बात करें आवश्यकता, अंतर्नोद या फिर प्रोत्साहन, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कंफ्यूजन ही नहीं है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी बालक में सोचने का महत्वपूर्ण साधन आप सभी से पूछा गया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो दोस्तों वो होता है संकल्पना, ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भारत की प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति कब बनाई गई थी, आप सभी से पूछे गए, ट्वेंटी एट का राइट आंसर आपको बताना है, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ छियासी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा की संपूर्ण समाज को प्रगति के मार्ग पर ले जा सकता है क्योंकि, वह आप सभी को बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो राइट आंसर होगा भावी नागरिकों को सही मार्ग दिखा सकता है, ऑप्शन नंबर टू आप सभी का होगा बिल्कुल राइट आंसर। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, कक्षा शिक्षण के दौरान बालकों की रुचि बनाए रखने हेतु आप निम्न में से क्या उपाय अपनाएंगे, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा शिक्षण को रोचक बनाएंगे, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। तो अभी हमने कवर कर ली दोस्तों पूरे तीस क्वेश्चन। अगला सेट आप सभी के सामने आ जाता है, फिर से एक से क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे, नंबर को लेकर आप परेशान मत होइएगा। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ जाता है, लेकिन उससे पहले जितने भी लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दो। जितने भी FACEBOOK, व्हाट्सएप, इतने सारे ग्रुप आप लोगों ने बनाए होते हैं किस काम के लिए, उनमें शेयर करो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आप सभी के लिए वीडियो बनाए गए हैं। तो अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, मानव मस्तिष्क की क्रियाओं का परीक्षण किस यंत्र द्वारा किया जाता है, आप सभी से पूछा गया है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, अगर नहीं पता तो बता देते हैं।
ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का यहाँ पे होगा बिल्कुल राइट आंसर, इलेक्ट्रॉन सिफलोग्राम इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है, ऑप्शन नंबर थर्ड। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है जोशी सामान्य मानसिकता क्षमता परीक्षण आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा शाब्दिक बुद्धि, ऑप्शन नंबर वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और ऊपर वाले का तीसरा था, वही मैंने आपको बताया था। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति द्वारा विकल्प चुनने, समायोजन करने तथा अपनी समस्याओं का समाधान करने में दी गई सहायता कहलाती है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा मार्गदर्शन। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, उद्देश्य की दृष्टि से कौन सा शिक्षण का एक प्रकार नहीं है, आप सभी से पूछा गया है। तो दोस्तों वो होगा कलात्मक शिक्षण, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का यहाँ पे हो जाता है बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, ऑल्टपोर्ट ने अपने व्यक्तित्व सिद्धांत में व्यक्ति को किस रूप में माना है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा जीव केंद्रित। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। पाठ्य पुस्तक शिक्षक कार्यक्रमों की वार्षिक समीक्षा कौन सी विद्यालय समिति का कार्य आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो दोस्तों वो होगा पाठ्यक्रम समिति। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गैर सरकारी संगठन एनजीओ की यहाँ बात की गई है, शिक्षा में बढ़ावा देने के लिए गूगल द्वारा अनुदान प्रदान किया गया, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो बुक्स स्टोरी वीवर, अगर हम बात करें लर्निंग को इक्वालिटी, या फिर हम बात करें स्पार्क्स फाउंडेशन, तो दोस्तों जो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि तीनों चीज़ें दी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, बालक में सामाजिकरण के विकास का मुख्य उद्देश्य क्या है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो राइट आंसर होगा सामाजिक समूह के प्रतिमानों का विकसित करना, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, खेल क्रियाओं बालकों के किस आयु वर्ग में अपनी चरम सीमा पर होती है, आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा जूनियर हाई स्कूल स्तर पर, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सात वर्ष तक के बालक बालिकाओं के एक मुख्य विशेषता आप सभी को बतानी है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा होगा दोस्तों लिंग विभेद पर ध्यान नहीं देना, ऑप्शन नंबर टू आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। भाषा को परिभाषित करने के लिए उपयुक्त तो आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अनुभवों को प्रकट करना, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जो बालक का आज्ञा नहीं मानते हैं उन बालकों के साथ कैसा व्यवहार किया जाना चाहिए आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका राइट आंसर दोस्तों वो होगा उसे प्रत्येक कार्य की प्रशंसा की जाए ताकि वह सकारात्मक व्यवहार ग्रहण करे, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आ जाता है, खोज पद्धति एवं अनुभाविक प्रयासों को बल दिए जाने हेतु उपयुक्त आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा माध्यमिक शिक्षा के स्तर पर, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आ जाता है। इसमें ना एक करेक्शन कर लेना, द्वंद्व लिखा है यहाँ पे, द्वंद्व नहीं है, द्वंद्व है, ठीक है ना। तो द्वंद्व आप सभी समझ गए होंगे। बालकों में जन्म लेने वाले द्वंद्व उनके अंत्य व्यक्तित्व संबंधों पर प्रभाव डालते हैं। इन द्वंद्व में निहित है आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर आप सभी का थर्ड हो जाएगा, स्नायु असंतुलन। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। कक्षा में बालकों के मानसिक स्वास्थ्य के निम्न में से अधिक प्राथमिकता प्रदान नहीं की जा सकती, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों बालकों के अभिभावकों को मानसिक स्वास्थ्य, ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से क्या सकारात्मक अभिव्यक्ति के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है? तो चार ऑप्शन में से आपका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों आप सभी को बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा, जो कि लिखा हुआ है। मुझे कहने में बड़ा बुरा लग रहा है कि राहुल के बारे में उसके माता पिता को बताना कि वह आलसी एवं कामचोर है, क्योंकि मेरा नाम भी राहुल है तो मुझे अच्छा नहीं लगा ये बात। यहाँ पे किसी और का नाम आना चाहिए था, चलिए कोई बात नहीं। अगला क्वेश्चन है, आपकी कक्षा का एक बालक अल्पकालीन स्मृति की समस्या से ग्रस्त है, उसकी स्मृति निम्न में से कितनी अवधि हो सकती है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर होगा दोस्तों बीस सेकंड। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। आपकी कक्षा का एक बालक मनोज किसी प्रश्न को हल कर लेता है, उसका सर्वोच्च पुरस्कार क्या है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। उसे उस प्रश्न को हल करने की विधि का ज्ञान हो गया है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पर हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। प्रेरणा के क्षेत्र में अंततोंद अंत अंततोंद सिद्धांत को प्रतिपादित किया था, आप सभी को बताना है। हल ने, पियाजे ने, स्किनर ने, या फिर हम बात करें वेलार्ड ने। तो ऑप्शन नंबर आप सभी का वन इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, बालक में उत्पन्न वह दशा जो कि किसी निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए उसमें निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों अभिप्रेरक। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। बालकों को गृह कार्य देने के मुख्य उद्देश्य क्या है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। कक्षा के अधिगम को सुदृढ़ बनाना, ऑप्शन नंबर टू आप सभी का होगा बिल्कुल राइट आंसर। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, पूर्व माध्यमिक कक्षाओं में बालक बेहद क्रियाशील होते हैं, ऐसी स्थिति में शिक्षक निम्न में से क्या करना चाहिए, आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, उनकी क्रियाशीलता का अध्ययन करेंगे। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अधिगम के प्रयत्न और भूल विधि से सबसे अधिक महत्वपूर्ण तत्व आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा अधिकाधिक अभ्यास, ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। कक्षा में अनुशासन की समस्या एक प्रमुख समस्या है, इसका प्रमुख कारण क्या है, आप सभी को पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। पढ़ाए जाने वाले विषय का व्यवस्था असीमित होना, पढ़ाए जा रहे विषय को रोचक कम होना, या फिर कक्षा में बालकों के बैठने की अव्यवस्था। तो तीनों की तीनों यहाँ पे हो जाते हैं बिल्कुल राइट आंसर। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका होगा बिल्कुल राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन है, जब एक बालक आपको देखकर बिल्कुल आपकी तरह व्यवहार प्रकट करता है तो आप इस पे क्या कहेंगे, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा अनुकरण। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। एक व्यक्ति शिक्षक के रूप में नियुक्त होकर किसी विद्यालय में कक्षा सिक्स के लिए कक्षा शिक्षक के रूप में जाता है। कक्षा में जाते ही यह सभी बालकों के नाम पूछना शुरू कर देता है। इस क्रिया को शिक्षक का क्या लाभ मिलेगा आप सभी को बताना है। 26 का दोस्तों आप सभी से पूछा गया राइट आंसर, तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों बालकों के साथ शिक्षक का संबंध जो है बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर बिल्कुल थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। कभी-कभी क्या होता है मैं आप सभी को बताऊंगा कि जब उपरोक्त सभी आ जाता तो कुछ लोग इसको देख करके टिक लगा देते हैं। वैसे ये बात मैं, मैं भी कई बार कहता हूँ कि 90% केसेस में ऐसा होता है कि उपरोक्त सभी वाला राइट आंसर हो जाता है, लेकिन हर जगह नहीं होता है, तो इस बात को आप समझ लीजिएगा। कभी-कभी दोस्तों जो है एक, एक नंबर आप सभी को घटवा भी सकता है, क्योंकि वो क्वेश्चन आपको आता भी होगा तब भी आप कहीं ना कहीं इस पर डिपेंड हो जाएंगे और ये आपको नुकसान पहुंचा देगा। एक प्रतिभाशाली बालक आपके द्वारा दिए गए कार्यों में बिल्कुल रुचि नहीं ले रहा है, ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे आपको बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो राइट आंसर होगा उसे विद्यालय के उपरांत रुककर कार्य समाप्त करने का आदेश देंगे और यही इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर फोर इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। ये सेम क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास के अंदर भी पूछा था, यही लगभग ऐसा ही क्वेश्चन था। उस पर एक दो छात्रों ने पूछा था कि सर ये बिल्कुल राइट आंसर होगा। According to question, according to options ये बिल्कुल इसका राइट आंसर है। अगर आपको लगता है कि उसे मनपसंद कुछ भी पढ़ने के लिए सलाह देंगे, ऐसा इसका बिल्कुल भी राइट आंसर नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर है, सोचने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन है, रुचियों के संबंध में से निम्न में से क्या सत्य है आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर आप सभी को पता होना चाहिए इसका। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर है। रुचियों की उत्पत्ति भी उत्पत्ति वातावरण में उपस्थित अवसरों पर निर्भर करती है। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बालक के विकास का निर्धारण करने के लिए उपयुक्त तरीका आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो बालक की अनुवांशिकता तथा वातावरण दोनों की जटिल संरचना द्वारा, ऑप्शन नंबर टू आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किसी बालक को व्यवहार का उपयुक्त प्रशिक्षण देने हेतु आप किसे सर्वाधिक आवश्यक मानते हैं आपको बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। स्वयं को एक अच्छे व्यवहार का उदाहरण के रूप में प्रस्तुत करना, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो अभी हमने कर लिए दोस्तों पूरे साठ क्वेश्चन कवर। कितने क्वेश्चन आपके सही गए कमेंट करके जरूर बताना। साथ में अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक तो बनता है। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने आता है, निम्न में से कौन सा संवर्ग गेने के अधिगम अनुक्रम में सही नहीं है आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए, समस्या का समाधान। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, मास्लो की मानव आवश्यकताओं की श्रृंखला में सबसे मूलभूत वर्ग आप सभी को पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। व्यक्ति मापन में संबंधित टीएटी परीक्षण आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों स्थिति पेची। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर, ऑप्शन नंबर थर्ड की यहाँ बात की गई है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अवस्था में बालक मानसिक परिपक्वता को प्राप्त करने के लिए तत्पर रहता है, आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो राइट आंसर दोस्तों इसका होगा किशोर अवस्था, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने दोस्तों, ऑप्टाकोन नामक शिक्षण सामग्री उपयोगी आप सभी से पूछी गई। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, राइट आंसर आपको पता होना चाहिए अंधे बालकों के लिए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आप सभी के सामने आ जाता है, मानसिक स्वास्थ्य किस तरह व्यवहार है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। ये होगा दोस्तों समायोजी, ऑप्शन नंबर वन आप सभी का यहाँ पे होगा बिल्कुल राइट आंसर। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। शिक्षण के उद्देश्य के आधार पर शिक्षण को कितने भागों में विभाजित किया गया, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, बालक में कल्पनाशील चिंतन का मुख्य आधार आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो इसका जो राइट आंसर होगा बालकों द्वारा यथार्थ सम्मत तर्क विकसित करना, ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, बालकों की जैवीय अवस्था का वर्णन करते समय वह घटकर महत्व प्रदान करना आवश्यक नहीं है, आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड आप सभी का हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। निम्न में से क्या शिक्षक के लिए अपनी कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए आवश्यक है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, इसका जो राइट आंसर होगा बालकों के साथ विनम्र रहना किंतु दृढ़ भी रहना, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बालकों में सामाजिक अनुशासन बनाए रखने हेतु सर्वश्रेष्ठ उपाय आप सभी से पूछा गया है। चार ऑप्शनों में से आपको बताना होगा दोस्तों इसका राइट आंसर, तो वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड, बालकों में अच्छा बनने की इच्छा पैदा करना, ऑप्शन नंबर वन आप थर्ड इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पावलोव ने अपने अधिगम सिद्धांत को किस रूप में प्रस्तुत किया, आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर वन शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। अगला क्वेश्चन है, शैक्षिक निर्देशन का कार्य है, आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो इसका जो राइट आंसर होगा छात्रों के अध्ययन के उचित विधियां बताना, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया ही अधिगम है, निम्न में से यह किसका कथन है, आप सभी से पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों स्किनर इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। आधुनिक शिक्षा की बात की गई यहाँ पे, आधुनिक शिक्षा पद्धति के अनुसार प्राथमिक विद्यालय में निम्न में से क्या प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए, आप सभी से पूछा गया है। तो उसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों अनेकानेक पुस्तकें, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, शैक्षिक संबंधी योजना के निर्माण हेतु निम्न में से किसकी उपेक्षा की जानी चाहिए, आप सभी से पूछा गया है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, राइट आंसर होगा बालकों की आवश्यकता की पूर्ति करना, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन पर। पूर्व माध्यमिक कक्षाओं के बालकों के सामाजिकरण में खेलों द्वारा जो लाभ प्राप्त होता है वह आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा बालकों, बालक के सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुकूलन समायोजन सीख लेता है, तो ऑप्शन नंबर टू आप सभी का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। क्रिया की सफलता से संतोष एवं असफलता से असंतोष होता है, थॉर्नडाइक के किस नियम की ओर इशारा करता है, आप सभी से पूछा गया है। अठारहवें नंबर का क्वेश्चन राइट आंसर होगा दोस्तों प्रभाव। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। प्रशिक्षण स्थानांतरण का संबंध निम्नलिखित में से किसके साथ है, आप सभी से पूछा गया है। राइट आंसर आपको पता होना चाहिए। तो राइट आंसर होगा दोस्तों एक परिस्थिति से प्राप्त प्रशिक्षण की दूसरी परिस्थिति के सीखने में उपयोग करने के साथ। ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान संबंध आप सभी को बताना है किससे संबंधित है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। तो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर वन मानव कल्याण से। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, सीखने के उद्दीपक प्रतिक्रिया सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, आप सभी को बताना। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन थॉर्नडाइक। दोस्तों अगर आप लोग इसकी PDF डाउनलोड करना चाहते हैं, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप सभी इससे पहले की महत्वपूर्ण क्लासों को देखना चाहते हैं, CHILD DEVELOPMENT की दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चन मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं, अगर आप वो देखना चाहते हैं वो भी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। अगर आप सभी दोस्तों अगर हंड्रेड एनवायरनमेंट STUDY के क्वेश्चन देखना चाहते हैं उसके लिए भी लिंक आप सभी को वहीं पे मिल जाएगा और साथ में वीडियो को लाइक एंड शेयर तो बनता ही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने है। एक चीज़ और कहना चाहूँगा, आप सभी कमेंट करके बताना कि अगली क्लास किसकी चाहिए, और अगर क्वेश्चन बढ़ानी हो तब भी आप बता देना, कोई कंसर्न नहीं है, क्योंकि अब एक दो दिन बचे हुए हैं, फिर उसके बाद दोस्तों आपका एग्जाम है, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप कर लेंगे उतना आपके लिए होगा बेनिफिट। अगला क्वेश्चन है, प्राथमिक कक्षा के बालकों में पाए जाने वाले वह सर्वोच्च कारक है जो बालकों की मित्र भावना को स्पष्ट रूप से प्रदर्शित करता है, आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने, बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा साथ साथ की भावना। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। स्पीयरमैन तथा थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित बुद्धि सिद्धांतों में परस्पर एक संबंध स्वरूप वही है जो कि आप सभी को बताना है। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा दोस्तों मात-, मात्रात्मक गुणात्मक पक्षों में। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। बालक किसी कार्य को अपनी स्वयं इच्छा से न करने की दूसरे की इच्छा से किसी वहाँ प्रभाव करता है, आप सभी को बताना है कि ऐसा किस परिणाम में होता है, आप सभी से पूछा गया। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। ट्वेंटी फोर का दोस्तों आप सभी को बताना होगा राइट आंसर। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों नकारात्मक प्रेरणा। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं। आपकी कक्षा में एक बालक दूसरों के साथ झगड़ने के साथ साथ चोरी भी करता है, उसकी समस्या का उपचार आप निम्न में से किस विधि के द्वारा नहीं कर सकते हैं, आप सभी को बताना है। तो नहीं कर सकते हैं पूछा गया है, तो दोस्तों वो होगी परीक्षण। ऑप्शन नंबर फोर आप सभी का बिल्कुल यहाँ पे हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने, निम्न में से क्या पिछड़े बालक की समस्या आप सभी से पूछा गया है। तो शारीरिक रूप से अयोग्य, अधिगम की क्षमता कम होती है या फिर सामाजिक व्यवहार में कुशल नहीं होते हैं। तो ऑप्शन नंबर अगर आप ध्यान से देखें तो तीनों आपको लगेंगे बिल्कुल राइट। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका हो जाता है यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, विशेष बालकों की श्रेणी में आने वाले बालक आप सभी से पूछे गए हैं। चार ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो प्रतिभाशाली, पिछड़ा बालक या फिर मंदबुद्धि बालक। तो ऑप्शन नंबर विशिष्ट बालकों की श्रेणी में यहाँ पर बात की गई है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, समायोजन की प्रक्रिया का प्रमुख आधार आप सभी से पूछा गया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है और राइट आंसर होगा दोस्तों स्थिरता। ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं ट्वेंटी नाइन में, सभी के साथ मिलकर चलने वाला होता है, आप सभी से पूछा गया, समस्या के पारस्परिक रूप से समझने वाला होता है या फिर एकांत में विश्वास रखने वाला होता है या फिर स्वयं को यथार्थ का अनुकूलन ढालने वाला होता है। तो 29 का दोस्तों आप सभी को बताना है, अंतर्मुखी बालक की एक मुख्य विशेषता यह है कि वह, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एकांत में विश्वास रखने वाला, ऑप्शन नंबर थर्ड आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन कवर कर लेते हैं, एक ग्रामीण क्षेत्र में स्थित विद्यालय के विकास में सहायक है, आप सभी से पूछा गया, चार ऑप्शन आप सभी के सामने है। राइट आंसर दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, सकारात्मक सरकारी नीतियाँ, ग्राम पंचायत, धनात्मक रुख या फिर गांव के लोगों का सहयोग। तो ऑप्शन नंबर वन टू थ्री बिल्कुल राइट है, तो ऑप्शन नंबर फोर आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। तो ये थे दोस्तों नब्बे क्वेश्चन जो कि मैंने आप सभी को काफ़ी जल्दी करा दिए। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि दोस्तों आने वाले समय के अंदर आप सभी को ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस जो है मिलती हैं, और बेल आइकन को भी दबा लें जिससे कि आप सभी को नोटिफिकेशंस भी मिलते रहेंगे। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye and thank you, thank you for watching this video.